महाराष्ट्र के नांदेड़ जिले में किसान इस समय फसल बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। मौसम की शुरुआत में भारी बारिश के कारण सोयाबीन, उड़द, मूंग, कपास और केला जैसी फसलों को भारी नुकसान हुआ। इस वजह से जिले की 8 लाख हेक्टेयर में लगी 80 फीसदी फसल को नुकसान पहुँचा था। वहीं अब नांदेड़ जिले में पिछले 25 दिनों से बारिश नहीं होने के कारण शेष 20 फीसद फसल भी सूख रही है, जिसके तहत 3 लाख हेक्टेयर में बोई गई फसल को नुकसान पहुँचने का अनुमान है। इस समस्या ने किसानों की परेशानी बढ़ा दी है। नतीजन किसानों ने डबल मुआवजे की मांग की है। वहीं फसल नुकसान को सरकार को एक संशोधित रिपोर्ट भेजी गई है, जिसके मुताबिक जिले में भारी बारिश से प्रभावित किसानों सहित प्रभावित क्षेत्रों को मिलाकर कुल सात लाख इकतालीस हजार किसानों ने पाँच लाख सत्ताईस हजार में तैंतीस फीसद से अधिक बागवानी और फलों की फसल खो दी है। इसमें जिला प्रशासन ने सरकार से 717 करोड़ अठासी लाख इक्यानवे हजार छह सौ रुपये एनडीआरएफ के नए मापदंड के अनुसार डबल मुआवजे की मांग की है। नांदेड़ जिले में इस साल जुलाई और अगस्त के महीने में भारी बारिश हुई थी, तो कहीं वहीं कई तालुकाओं में एक से अधिक बार बारिश भारी दर्ज की गई। जुलाई में एक महीने में रिकॉर्ड 606 मिलीमीटर बारिश हुई और फसलों का दाना नष्ट हो गया। भारी बारिश के कारण नदी के किनारे की भूमि बह गई और निचले इलाकों में फसलें जलमग्न हो गई। जिले में हुई भीषण प्राकृतिक आपदा में पाँच लाख सत्ताईस हजार एक सौ इकतालीस हेक्टेयर में सोयाबीन, कपास, ज्वार, अरहर, उड़द, मूंग की फसल और 314 हेक्टेयर बागवानी और छियासठ हेक्टेयर फसल 33 फीसद से अधिक क्षतिग्रस्त हो गई। सात लाख इकतालीस हजार नौ सौ छियालीस किसान इससे प्रभावित हुए हैं। वहीं किसान सरकार से डबल मुआवजे की मांग कर रहा है, जिसके बाद पीड़ितों को मुआवजा देने के लिए जिला प्रशासन ने सभी 16 तालुकों से अंतिम क्षति के आंकड़े लिए। इसके लिए जिला प्रशासन ने एनडीआरएफ द्वारा को दोहरा मुआवजे के नए मापदंड के तहत संभागीय आयुक्त के माध्यम से राज्य सरकार से 717 करोड़ अठासी लाख इक्यानवे हजार छह सौ रुपए की मांग की है। वहीं जिले में भारी बारिश के कारण कुल 8 लाख हेक्टेयर खेती वाले क्षेत्र में से 5 लाख हेक्टेयर पर फसल प्रभावित हुई है। अकेले सोयाबीन की खेती वाले क्षेत्र को तीन लाख पचास हजार हेक्टेयर का नुकसान हुआ है। जिले में सालाना लगभग 32 लाख क्विंटल सोयाबीन का उत्पादन होता है। इस साल किसानों को भारी नुकसान हुआ है। किसानों का कहना है कि इस बार सोयाबीन के उत्पादन पर इसका भारी असर पड़ सकता है। दरअसल नांदेड़ जिले में कुल खेती योग्य क्षेत्र 8 लाख हेक्टेयर है, जिसमें से प्रभावित क्षेत्र 5 लाख हेक्टेयर है, यानी सोयाबीन का रकबा चार लाख पचास हजार हेक्टेयर में हुआ है। वहीं सोयाबीन का जो नुकसान है वो तीन लाख पचास हजार हेक्टेयर में हो चुका है। पिछले साल सोयाबीन का उत्पादन चार लाख हेक्टेयर में देखने को मिला था। ऐसे में किसानों का कहना है कि इस बार सोयाबीन का उत्पादन बहुत ज्यादा प्रभावित होता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.